ये विडियो में आप सीखेंगे Traversing a List मतलब List के Elements को विजिट करना One by One We can access each element of the list और Traverse a list using a Fall loop और a While loop तो List के सभी items को एक एक करके विजिट के जा सकता है या Traverse के जा सकता है उसके लिए आप Fall loop यूज कर सकते हो अधवा वाइड लूप यूज कर सकते हो List Traversal using Fall loop तो अब Fall loop के दोरह List Traversal किया जाएगा तो माल लीजिए List 1 है और इसमें Red, Green, Blue, Yellow, Black ये Elements है अब इसको Traverse करना है तो इसके लिए आप Fall loop रण करेंगे For Item in List 1 For Item in List 1 Print Item तो एक-एक करके सभी जो Colors है या Elements है वो Print हो जाएगे Red, Green, Blue Yellow, Black चलिए इसको हम Python Ideally पर Run करके देखते हैं तो हम Ideally Python को Open कर लेंगे Ideally Python ये देखे Ideally Python Open हो गया थोड़ी देर में इस्क्रीन पर आपको देखेगा उसके बाद हम प्रोग्राम बनाना स्टार्ट कर देएंगे ये देखे इस पर सबसे पहले हम List 1 बनाएंगे List 1 Is equal to एक List बना लेते हैं तो इसके आइटम हो जाएंगे Red Green Yellow Black Black Violet एन इंडिगो लिस्ट क्रियेट हो गई है अगर हम लिस्ट को एक सांद भी प्रिंट कर सकते हैं List 1 इस तरह से Capital में L है List 1 को इस प्रिंट कर सकते हैं अगर लिस्ट के आइटम को one by one आइक्सेस करना है Traverse करना है तो उसके लिए हम for loop लगाएंगे for item item in list 1 List 1 List 1 इसके बाद प्रिंट करेंगे प्रिंट List 1 इसके लिए हम लगाएंगे इसके लिए हम लगाएंगे जाएंगे प्रिंट करना है बाद करेंगे इसके लिए डिकी आइटम प्रिंट करेंगे आइटम को प्रिंट करना है चलिए तो आइटम करेंगे for item item in list 1 और यहां प्रिंट कर देंगे item इसके लिए हम इदर कर प्रोग्राम बनाएंगे इसके लिए हम इदर कर प्रोग्राम बनाएंगे list 1 is equal to red green yellow इसके बाद एक फार लू प्रिंट करेंगे for item in list 1 list 1 print list 1 और इसको run करेंगे इसको हम save कर लेते हैं list 1 के नाम से invalid syntax यहां पर कॉलन लगा देते हैं अब run करेंगे यह देखिए यह कुछ इस तरह से run होता है red, green, yellow red, green, yellow red, green, yellow यह प्रोग्राम तो कुछ इस तरह से है यहर लेखिए एक एक करके आइटम जो है, प्रिंट हो गए है, दूसर तरीका है, another way of accessing the elements of the list is using range function and len functions, तो देखिए, for i in range, for i in range, len list1, यह जो list1 के length को return करेगा, और यही इसकी range होगी, और i की starting value 0 होगी, print list1 i, तो index के अनुसार list item प्रिंट हो जाएंगे, चलिए इस प्रोग्राम को हम run करते हैं, कि देखिए, सिर्फ हमें यह line चेंज करनी पड़ेगी, for i in range, और यहां पर range के लिए हम len function के उच करेंगे, then list1 यह है, और यहां पर print करेंगे, print list1 और यहां पर index देंगे, i, और इसको close कर देंगे, अब हम प्रोग्राम को run करेंगे, invalid syntax, for के लिए आप यहां पर colon लगाएंगे, इसके बाद प्रोग्राम को फिर से run करेंगे, most isn't call last, list के spelling गलत है, यहां पर देखिए, list के spelling गलत है, तो list के spelling सही करेंगे, यहां पर file लगा देंगे, तो list के spelling सही हो जाएगी, और फिर से इसको run करेंगे, यहां देखिए, प्रोग्राम सक्सेस्फुली run हुआ है, अब list को traverse करेंगे, while loop की सायता से, देखिए, list1, वही items डेले हुए हैं इसमें, i equal to zero कर दिया, i less than len list1 किया है, अब प्रिंट list1, i index पास किया है इसमें, और i को increment किया है, तो इस प्रिकार से list के सभी items जो हैं, डिस्पले हो जाएंगे, चलिए, इसको हम run करते हैं, python ideally पे, हम यहाँ पर while loop, i is equal to zero ने लेंगे, क्योंकि index zero सुरू होता है, और यहाँ पर हम while loop लगाएंगे, while i less than len list1, list1, while loop को close कर दिया, अब यहाँ पर print करेंगे, print list1, i, i जो है इसका index है, इसको close कर दिया, अब यहाँ पर i को increment करेंगे, i plus is equal to one, one one step इसको increment करेंगे, यहाँ पर loop लगाया है, इसलिए colon लगाना पड़ेगा, run कर दीजिए इस program को, यह देखिए, red, green, yellow, output सही आ चुका है, तो आज आपने सीखा, कि list के items को कैसे traverse करते हैं, traversing a list, अगले वीडियो में आप सीखेंगे, list, methods and built-in functions, तो इस channel को subscribe करेंगे, जिससे कि आने वाले वीडियो को notification आपको तुरंत मिले, सांती वीडियो को like करिए, और अपने दोस्तों सांसेर करिए, जिससे कि वो भी python को सीख सके,